Let's do question number 5 of exercise 4B, that is integer. Question number 5 is find the sum of, हमें सम निकालना है। फर्स्ट पार्ट है 137 and minus 354। First part लिख लेते हैं अपना 137 एंड माइनस का 354। इन दोनों नंबर्स को ऐड करना है तो कैसे करेंगे? देखिए, या तो आप उसको हॉरिजॉन्टल वे में करिए या वर्टिकल वे में करिए, जैसा हम ये हम लास्ट क्वेश्चन में करके आए, या तो वैसा करिए या दूसरा पैटर्न भी होता है। मैं आपको दोनों तरीके से एक एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगी, फिर आपकी मर्जी है आप उसको कैसे करना चाहें। देखिए, पहला नंबर है 137, दूसरा नंबर है माइनस का 354। तो 137 के आगे कुछ नहीं लिखा है तो that means plus 137 और माइनस का 354। हमेशा ध्यान रखिएगा बड़ी डिजिट्स ऊपर लिख लीजिएगा प्लस करते समय। तो माइनस थ्री फिफ्टी सेवन बड़ा हो गया। आप कहेंगे नंबर लाइन में तो आपने कहा था माइनस का जितना बड़ा होता जाए उतना ही छोटा होता जाता है। मैं सिर्फ यहाँ पे डिजिट की बात कर रही हूँ, साइन की बात नहीं कर रही हूँ। तो ध्यान रखिएगा, मैं डिजिट बार बार बोल रही हूँ तो that means digit not sign. तो प्लस वन थर्टी सेवन। अब देखिए थ्री फिफ्टी सेवन डिजिट जो है वो बड़ी है, तो उसके साथ क्या है का साइन है, माइनस का, तो यहाँ पे माइनस का साइन आ गया। अब हम जब भी ऑपोजिट साइन होते थे, एक प्लस एक माइनस की डिजिट होती थी, तो हम क्या करते थे, सब्ट्रैक्ट करते थे। तो 7 में से 7 गया इज 0, 5 में से 3 गया इज 2 एंड 3 में से 1 गया इज 2। तो हमारा आंसर कितना आ गया, माइनस का 220 इज द आंसर। अब देखिए आपको इसमें भी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन आपको उल्टा सब्ट्रैक्ट करना पड़ता, इसलिए मैं आपको कह रही हूँ कि हमेशा बड़ी डिजिट ऊपर रखें और छोटी डिजिट नीचे रखें, राइट। अब let's do next part now. Next part is 1001 and minus 13। तो सेकेंड पार्ट हमारा है 1001 एंड माइनस थर्टीन। इसका मतलब होता है कि आप ऐसे भी, एक वे तो ये हो गया जो मैंने आपको ऐसे करके दिखाया, करना ऐसे ही होता है चाहे आप रफ वर्क में करें या फेयर में दिखाएं। तो आप दूसरा वे कहें तो ये प्लस, क्योंकि सम कह रहा था तो प्लस माइनस थर्टीन। अब क्या करेंगे हम, बड़ी क्लासेस में हम ये वाला ऑप्शन करते हैं, तो हमने किया 1001 प्लस माइनस माइनस, देखिए फिर से मल्टीप्लाई हो रहा है, प्लस माइनस माइनस 13 आ गया। अब 1001 में से 13 माइनस कर लेते हैं, तो आप रफ वर्क में इसको माइनस करके देख सकते हैं, तो आप कोई सा भी ऑप्शन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब 1 में से 3 नहीं माइनस हो सकता तो कैरी ले लेंगे, तो ये हो गया 0, ये हो गया 11 और ये हो गया 9 और 9। तो 11 में से 3 गया इज 8 बच गया एंड 9 में से 1 गया इज 8 एंड 9, तो हमारा आंसर आ गया। लेकिन काहे का आएगा, देखिए बड़ी डिजिट जो थी वो प्लस की थी तो प्लस ही रहेगा, तो that means हमारा आंसर आया 988 is the answer. Let's do third part now. Third part is minus का 3057 एंड 199। थर्ड पार्ट है हमारा माइनस का 3057 एंड 199, 199 प्लस का। तो हमें, मुझे पता है आप लोगों को ऐसे इजी लगेगा करना, लेकिन आप दूसरा मेथड ज़रूर सीखें बड़ी क्लासेस में करने के लिए। तो आप माइनस, देखिए बड़ी डिजिट माइनस की है तो माइनस का लगा दिया। अब आपस में सब्ट्रैक्ट कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे साइन ऑपोजिट थे, तो 7 में से 9 नहीं जा सकता तो मैंने एक कैरी ले लिया, तो ये आ गया 17। 17 में से 9 गया इज 8, 4 में से 9 नहीं जा सकता तो हमने 3 से कैरी ले लिया, तो ये आ गया 14। 14 में से 9 गया इज 5, 9 में से 1 गया इज 8 एंड 2, तो माइनस का 2858 is the answer. Let's do fourth part now. Fourth part is minus 36 and 1027. Minus 36 and 1027. तो अब हमें ऐड करना है, तो minus thirty six as it is plus one zero two seven. अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो देखिए 36 माइनस का है, इसके बाहर कुछ नहीं है तो that means plus है, तो प्लस माइनस माइनस, तो माइनस thirty six plus one zero two seven, तो ये कितना है, आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तो यहाँ पे 1027 प्लस का है तो हम कोई साइन नहीं लगाएंगे, राइट, क्योंकि प्लस की केस में कोई साइन लगाने की ज़रूरत नहीं है। 7 में से 6 गया इज 1, अब 2 में से 3 नहीं जा सकता तो हमने एक कैरी ले लिया, तो ये आ गया 12, 12 में से 3 गया इज 9 एंड 9, तो ये आ गया आंसर हमारा 991 is the answer. Let's do fifth part now. Fifth part is minus 389 and minus 1032. Fifth part is minus 389 and minus one zero three two. अब आप देखिए ये दोनों माइनस के हैं, माइनस का three eighty nine plus minus one zero three two. अब ब्रैकेट्स ओपन किया, ओपन किए तो माइनस का थ्री एट्टी नाइन क्यों, प्लस यहाँ कुछ नहीं है, माइनस माइनस। अब इसी तरीके से plus minus minus one zero three two. आपने मेरे पास्ट क्वेश्चंस देखे हों तो आपको पता है दोनों साइन सेम होते हैं तो हम वही वाला साइन लगा देते हैं और सेम साइन पे हम आपस में ऐड करते हैं। तो अब ऐड क्या करेंगे, नाइन प्लस टू, आप चाहें तो साइड में लिख के भी कर सकते हैं, वन ज़ीरो थ्री टू माइनस का और माइनस का थ्री एट्टी नाइन। तो ऐड किया, nine plus two is eleven, carry one, तो ये कितना आ गया, three plus one is four, four plus eight is twelve, तो two carry one, three plus one is four and one, तो ये आया माइनस का one four two one is the answer. ये यहाँ पे माइनस लगाना ना भूलें। Let's do sixth part now. Sixth part is minus thirty six and hundred, minus thirty six and hundred plus hundred. अब ब्रैकेट ओपन किया तो प्लस माइनस माइनस का थर्टी सिक्स और प्लस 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 होता है हंड्रेड। अब आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, क्यों सब्ट्रैक्ट होंगे, क्योंकि थर्टी सिक्स माइनस का है और हंड्रेड प्लस का है, लेकिन हंड्रेड की आगे क्या है, प्लस साइन, तो प्लस का साइन लग जाएगा। तो हंड्रेड में से थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो कित-, कितना आएगा, देखिए यहाँ से कैरी ले लिया तो ये आ गया टेन और ये हो गया नाइन, तो ना टेन में से सिक्स गया इज फोर, नाइन में से थ्री गया इज सिक्स, तो सिक्सटी फोर प्लस का is the answer. Let's do next part now. Next part is three double zero two and minus triple eight. Seventh part is three double zero two and minus triple eight. तो ये कितना आएगा, देखिए आप कोई सा भी मेथड कर लीजिए, मैं अब की बार वर्टिकल मेथड में लिख लीजिए, राइट। अब हम देखिए ये प्लस का है, कुछ साइन नहीं है, और ये माइनस का है, तो बड़े वाले का साइन जो होगा वही लिख देंगे, दैट इज प्लस। अब जब भी ऑपोजिट साइन होते हैं तो हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो टू में से एट नहीं जा सकता तो हम थ्री से कैरी ले लेंगे, तो थ्री से कैरी लिया तो ये हो गया ट्वेल्व और बीच के जीरोज हो गए नाइन, तो ट्वेल्व में से एट गया फोर, नाइन में से एट गया वन, नाइन में से एट गया वन एंड टू, तो हमारा आंसर आ गया two one one four is the answer. Let's do eighth part now. Eighth part is minus eighteen plus twenty five and minus thirty seven. ये आया minus eighteen plus twenty five and minus thirty seven. तो अब इसको कैसे करेंगे, देखिए इसको आप हॉरिजॉन्टल मेथड कर रही हूँ, minus eighteen plus twenty five plus minus thirty seven, bracket open किया तो ये आया माइनस एटीन, क्यों, प्लस माइनस माइनस, यहाँ पे दोनों प्लस है तो प्लस आ जाएगा, यहाँ एक प्लस एक माइनस है तो माइनस आ जाएगा, तो ये आ गया प्लस का ट्वेंटी फाइव माइनस का थर्टी सेवन। तो इसको कैसे करेंगे, अब देखिए एटीन के आगे माइनस है और थर्टी सेवन के आगे माइनस है, मैंने आपको बताया था सेम साइन में ऐड हो जाते हैं, तो ये इन दोनों का सेम साइन हुआ माइनस माइनस, तो ये दोनों ऐड हो गए और साइन माइनस का ही लगेगा। वही सेम कॉन्सेप्ट जो पहले करके आए थे, दोनों माइनस के सेम साइन के हमने माइनस लगा दिया और आपस में ऐड कर देंगे। तो eight plus five seven is fifteen, carry one, three plus one is four and plus one is five, तो ये आ गया माइनस का फिफ्टी फाइव। तो अब आप देखेंगे मैंने ये दोनों वैल्यूज ऐड करके यहाँ लिख दिए, तो बची कौन सी, ये वाली, तो हमारा आ गया प्लस ट्वेंटी फाइव। तो अब देखिए इन दोनों में से बड़ी वैल्यू क्या है, फिफ्टी फाइव, उसके आगे काहे का साइन है, माइनस का। अब जब एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, देखिए ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तो फिफ्टी फाइव में से माइनस के फिफ्टी फाइव में से हमारा ट्वेंटी फाइव प्लस का माइनस हो गया। तो क्या करेंगे, जब ऑपोजिट साइन होते हैं साइन तो बड़े वाले का लग जाता है और आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाता है। फाइव में से फाइव गया जीरो, फाइव में से टू गया इज थ्री, तो minus thirty is the answer. Let's do next part now. Next part is minus का three one two, thirty nine and one ninety two. Ninth part is minus का three one two, thirty nine and one ninety two. अब इसको क्या लिख सकते हैं हम, ये लिख सकते हैं माइनस माइनस का three one two plus thirty nine plus one ninety two. तो आप ब्रैकेट्स ओपन कर दीजिए तो ये कितना आ गया, माइनस का थ्री वन टू, क्यों, क्योंकि प्लस है बाहर, प्लस माइनस माइनस। अब देखिए plus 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 thirty nine और फिर से plus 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 is one ninety two plus का। तो अब आप देखेंगे ये दोनों प्लस के हैं तो आपस में क्या होगा, सेम साइन वाले ऐड हो जाएगा और साइन प्लस का लग जाएगा, तो minus three one two as it is plus, अब वन नाइन्टी टू में थर्टी नाइन हमने ऐड किया तो कितना आ गया, nine plus two is eleven, carry one, thirteen, carry one and two thirty one, तो ये आ गया टू थर्टी वन। तो अब आप देखेंगे एक माइनस का एक प्लस का है तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, साइन बड़े वाले का लगेगा, तो बड़ी वैल्यू क्या थी, माइनस की थी, तो माइनस का हो गया। अब हमने थ्री वन टू में से टू थर्टी वन माइनस कर दिया तो कितना आ गया, टू में से वन गया क्योंकि ये प्लस का था ये माइनस का था तो माइनस में ही आएगा। टू में से वन गया इज वन, अब वन में से थ्री नहीं जा सकते तो हमने यहाँ से कैरी ले लिया, तो ये आ गया इलेवन में से थ्री गया इज एट, तो माइनस का eighty one is the answer. Let's do last part now. Last part is minus का फिफ्टी वन माइनस का टू जीरो थ्री, माइनस का फिफ्टी वन माइनस का two zero three, thirty six and minus twenty eight, thirty six and minus twenty eight. तो अब क्या लिख सकते हैं इसको, देखिए माइनस का फिफ्टी वन प्लस माइनस का two zero three plus thirty six plus minus twenty eight, bracket open किया तो ये कितना आया, देखिए यहाँ पे बाहर प्लस है, plus minus minus plus minus minus plus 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 minus minus, तो ये आ गया माइनस का fifty one plus minus minus two zero three plus thirty six, क्योंकि plus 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 minus minus twenty eight, तो आंसर क्या आएगा। अब देखिए माइनस के साइन इस फिफ्टी वन का है, टू जीरो थ्री का है, ट्वेंटी एट का है, तीनों का माइनस साइन है तो आपस में ऐड हो जाएगा। ऐड करके क्या लिखेंगे, माइनस का फिफ्टी वन माइनस का टू जीरो थ्री एंड माइनस का ट्वेंटी एट, तो आंसर माइनस में ही आएगा। ऐड कर लेते हैं, eight plus three is eleven, eleven plus one is twelve, carry one, five plus one is six, six plus two is eight and two, तो ये आ गया माइनस का two eighty two, thirty six plus का बचा तो वो एज इट इज़ लिख दिया। अब देखिए एक प्लस का है एक माइनस का है, तो बड़े वाला है टू एट्टी टू, उसके आगे माइनस का साइन है तो माइनस का लगा दिया। अब आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो माइनस टू एट्टी टू में हम थर्टी सिक्स प्लस का सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना है, टू में से सिक्स नहीं जा सकता तो हमने एक कैरी दे दिया, तो ट्वेल्व में से सिक्स गया सिक्स, सेवन में से थ्री गया फोर एंड टू, साइन हमारा माइनस का ही लगेगा, तो ये आ गया माइनस का two forty six is the answer.